नमस्कार आप देख रहें लाइब बिहार में हूँ आपके साथ असलम अबबास उनेश्टो सेटालिस में मिली अजादी के बाद से बिहार में कई दसक तक यानी कहें कि कई सालों तक कॉंग्रेस की सरकार रही है लेकिन कॉंग्रेस के सरकार में बिहार में एक ऐसा वक्त भी आया जब बिहार की सियासत में जाती समिकरण के हिसाब से महत्पुर्ण भुन का निभाने वाली अबादि मुस्लमानों को मुख मंत्री के कुर्सी तक भी पहुचने के लिए काफी संगर्च करना पड़ा या कहें कि काफी संगर्च के बाद दो जुलाए उनेश सो तेहत्त में मुख मंत्री के कुर्सी नसीब हुई अओ अबद्धुल गफूर खान वो आखरी मुस्लिम मुख मंत्री बिहार में अब तक ते जिस तरीके से बिहार की सियासप मुसल्मानों को लेकर राजनिती होती रहती है जिस तरीके से सोचल इंजरिंग की बात करें हाल ये राजनिती के अगर बात करें तो उन्हें 190 के बात जिस तरीके से लालू जादो का राजनिती में उभार हुआ और राजनिती के पलक पर लालू जादो का बर्चस्प इतना चमका कि 15 साल त बातूं के बीच में आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूं जो सबसे बड़ा सवाल है वो जातिये गन्ना को लेकर है जिहां बिहार सअगार में जातिये गन्ना के आंक्ड़े जाली कर दिये जिसके हिसाब से बिहार में अबादी जो है तेरा कोड़ साथ लाक पचीस हजार तीन सो दस बताई गई है और यही वो आकड़ा है जो बिहार की अब राजनितिक में एक भुचाल सा ला दिया है और भुचाल यह है कि किसकी कितनी अबादी है बिहार लेलीन या कहें कि भारत के लेलीन की नाम से मस्वूर बावु जगदेव परशाथ साफ साफ उनका नारा था जिसकी जितनी अबादी उसकी उतनी हिस्सेदारी यानि आप बात जो है राजनिती में करें या फिर नौकरी और रोजगार की बात करें जिस तरीके से सरकारे सिस्टम चलता है उसमें बाबू जगदेव परसात ने बार-बार कहा था कि जिसके जितनी भागेदारी है उतनी हिस्सदारी होनी चाहिए और जातिये जो गनना पर फीट बैठता है 14.07 अबादी बिहार में जादो की बताई गई है जादो की और वो सबसे जादा अबादी है बिहार में आपड़ों के हिसाब देखे तो तो जादों की अबादी तो दूसरी तरफ एम जिस तरीके से लालू जादों यानि की मुस्लिम, मुस्लिमों की अबादी 17.07 पीसद इस जाती आखड़े की हिसाब से बिहार में अबादी बताई गई है तो आप समझ लेजी 14 और 17 को मिला कर 31 से 32 परतिशत अबादी बिहार में हो जाती है और इसी समिकरन को लेकर अब चर्चाय तेज है कि लालू जादों जिस तरीके से वाई समिकरन की बात करते हैं, यादों की बात करते हैं और मुक मंत्री की कुर्ची पर यादों पिछले लगतार 1990 से 2005 तक यादों समझाय के मुक मंत्री ते खुद लालू जादों की पार्टी की सरकार है अब सवाल इसी को लेकर तेजी से उभरने लगा है बिहार की राजनिती में खास करके सोचल मेडिया और डिश्टल प्लेटफॉर्म पर लोग सवाल पूछ रहें और बता रहें कि 17 समलों से अधिक अबादी मुसलमानों की है यानि कि सबसे जादा अबादी बिहार में मुस बिहार में मुख मंतरी कब बनने जा रहा है जिस तरीके से सोचल इंजरींग की बात होती है जब हिस्सेदारी की बात है सबसे ज़्यादा अवादी जब मुसलमानों की है तो फिर मुख मंतरी भी बिहार में मुसलिम ही बनना चाहिए आपको जैसा कि मैंने पहले बताया है क कि आखरी मुस्लिम मुक मंतरी अब्दुल गफूर खान बने थे जो 2 जुलाई 1973 से लेकर 1975 तक कुर्षी पपने रहे उसी वक्त में इमर्जेंसी का भी दौर रहा लेकि उसके बाद से मुसल्मानों को लेकर सियासत तो होती रहे लेकिन भागेदारी नहीं मिले लेकिन अब जिस तरीके से जाती है गन्ना के आकड़े सामने आगए उससे असपश्ट हो गया है कि इस बिहार में सबसे जादे आबादी मुसल्मानों की है तो फिर हिस्सेदारी क्यों नहीं मिलेगी हिस्सेदारी की बात जब आती है तो कहां से पिछड़ आते हैं इसी तरह की सवाल सोसल मिडिया पर डिश्टर प्लेटफरम पर लोग पूछ रहे हैं और चला भी रहे और साब साब पूछा जा रहा है कि अगला मुक मंत्री मुसल्मानों को कब बनाया जा रहा है अगर मौजूदा समीकरण की बात करें तो मौजूदा समीकरण में बिहार में मुसल्मानों के हिस्सेदारी की संख्या बहुत ही कम है खास करके अगर बात करें आप तो एंडिये यानि 2020 में जिस तरीके से एंडिये के नित्रितों बिहार में सरकार बनी तो मात दो ही मुस्लिम कंडिडेट के रूप में मंत्री बनाएगा एक जमा खान जो की जदिव कोटे से और दूसरा सहनवाहिस है मौझूदा समय की अगर बात करें तो मौझूदा समय में जदिव कोटे से सिर्फ जमा खां एक ही मंत्री है तो दूसरी तरफ राजत कोटे से मंत्री को संख्या की अगर बात करें तो आप इस्राइल मंसूरी मंत्री के कुर्ची को समाल रहे हैं इसके अलावा आप जो देखन मौहमद की बात हो यह सब नाम जो है चर्चित चेहरे नहीं है यह सब जो है कॉंग्रेस कोटे से भी हाला कि सामिल है और राज़त कोटे से भी है लेकिन हिस्चदारी और भागदारी की जो बात हो रही है बहुत ही कम है यानि कि जिस तरीके से 17% सधिक मुसलमानों की अबाधी बिहार में बताई गई है जातिये गन्ना के जो आकड़े हैं उसके मताबिक फिर हिस्चदारी क्यों नहीं है आज हिस्चदारी एक तरफ 14.7% अबाधी वाले यादों यानि कि जिस तरीके से यादों की बिहार में जनसंख्या यादों समधाय से डिप्टी सियम मौजुदा सब्सक्राइब लेकिन मुस्लमानों की जो हिस्चदारी भागेदारी और नितिस कैबिनेट में भी कम है और आगे क्या होगा जिस तरीके से मुखमंत्री नितिसकुमार तो जैसे भी आदों बोल रहे हैं कि अब योजनाओं के साथ-साथ काम करने में असानी होगी पता चल जाहें कि किसके कितने हिस्चदारी है तो इसके हिसाब से अब नितिसकुमार को मुखमंत्री नहीं बने रहना चाहिए जैसा कि डिश्टल और सोसल मेडिया पर लोग सवाल पूछ रहे हैं ट्रेंड कर रहे हैं सब्द पूछा जा रहा है कि भागेदारी तो अब हमें मिलनी चाहिए और हमी को मिलना चाहिए कि मेरी अबादी सबसे जादा है तो जिस तरीके से जातिये गन्ना के आंकड़े जारी हुए उसके बाद से आप समझ लिजी किस तरीके से बिहार की सियासत में नई परपाटी की सुरुआत हुए लोग अब सवाल पूछ रहे हैं लोग चाहते हैं कि 2% से अधिक अबादी यानि कुर्मी समुदार से आने वाले मुख मंत्री नितिस कुमार कैसे पिछले 17-18 साल से मुख मंत्री बने हुए कैसे अपने आपको बिहार के सत्ता प्रकाविश की हो जबकि उनके हिस्ष्यदारी बहुत ही कम है जन संख्या बहुत कम ह तो उनकी हिस्ष्यदारी ज्यादा कैसे हो जाएगी वही सरकार में इसके लावा और सारे बहुत सारे सवाल हैं खास करके जो मुद्दा था मुद्दा था मुसलमानों को लेकर जिस तरीके से जातियां आकड़े के बाद हिस्ष्यदारी की बात हो रही है परतिस्यद की बात चाहिए तो मुसलमानों की तरब से मुसलिम उमिदवार ही मुख मंत्री बनना चाहिए और बिहार के कुर्सी पर का भी जोना चाहिए जैसा कि जातियां आकड़े जारी किये गए हैं उसके हिसाब से मैं आपको ये बाते बता रहा था सोसल मेडिया पर सोसल प्लेटफॉर्म प का कुर्सी पर मुसलमान बेखती ही बैठेगा तो तरह के सवाल सोसल मेडिया पर पूछे जा रहे हैं डिश्टर प्लेटफॉर्म पर चला जा रहे हैं आप अपनी राक्या रखते हैं इस बारे में जातिये गन्ना के आंकड़ा सामने आने के बाद मुसलिम भागेदारी और हिस्सिदारी के बाद हमें जरूर कमेंट करके बताईएगा तब तक के लिए लाइब विहार के साथ आप बने रहे हैं अगर आप ये वीडियो यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले हमारे चैनल को अगर ये वीडियो आप पर लाइक जरूर करें